नमस्कार स्वागत है आपका प्राइम टीवी में और मैं हूँ आपके साथ सुपनिल याद वगत हो चला है यूपी की बड़ी खबरों का तो रुख करते हैं पहली खबर की ओर जहां पांच राज्यों का विधान सभाद चुनाओ संपन होने के बार कॉंग्रेस ने उत्तर प्रदेश में सक्रीता बढ़ा दी है वहीं उसी के साथ मिशन 2024 की तैयारियों में जुटी कॉंग्रेस लोकसभाचनाओ से पहले राहुल गांधी की भारत जोडो यात्रा की तर्ज पर यूपी जोडो यात्रा निकालने जा रही है यूपी जोडो यात्रा के पहले चरण के शुरुवात 20 दिसंबर से होगी सहारनपुर से निकल कर यूपी जोडो यात्रा का काफिला 15 जन्वरी को नविशारेंड पहुचेगा कॉंग्रेस यूपी जोडो यात्रा निकाल कर प्रदेश में बहुल बनाने की कोशिश करेगी बता दें कि कॉंग्रेस ने यात्रा के नाम में बदलाव किया है पहले परिवर्बतन यात्रा के नाम से यात्रा निकालने की तियार की जा रही थी लेकिन पार्टी ने इसका नाम बदल कर यूपी जोड़ो यात्रा नाम रखा है धरिसर यात्रा के जरिये कॉंग्रेस बीजेपी की जनविरोधी नीतियों के बारे में बताएगी आपको बता दे 2024 में होने वाले लोग सभाचनाओ को कॉंग्रेस लेकर यूपी में जादा फोकस कर रही है उत्तर प्रदेश में जमीन तलाशने की कोशिश में लगी कॉंग्रेस अब यूपी में यूपी जोडो यात्रा की सुरुवात करने जा रही है आपको बता दे कि कॉंग्रेस अध्यक्ष अजयराय ने इसकी जानकारी दी है पत्रकारों से बात चीत करते समय मीडिया से बात चीत करने के दोरान में प्रदेश अध्यक्ष अजयराय ने बताया कि 20 दिसंबर से सहारनपूर से शाकुम्री देवी मंदिर से ये यात्रा यानि मिल होगा आपको बता दे कि कॉंग्रेस की जो यह यात्रा है यह काफी यूपी में अपसक्रिता बढ़ती जा रही है लगतार जाद जानकारी के लिए हमारे साथ आमिर जुड़ चुके हैं आमिर जानना चाहेंगे आखिर कॉंग्रेस ने परिवर्तन यात्रा का नाम बदल कर यूपी जोड़ो यात्रा रग दिया है इसके पीछे की क्या वज़े है बताना चाहेंगे कॉंग्रेस में कल एक बैठक हुई थी जिसमें सभी पूर विदाय को सांसदों को बुलाया गया था जिसके बाद इस यात्रा का नाम बदल कर यूपी जोड़ो यात्रा रग दिया गया है प्रदेश अजयराय जी ने इसके बाद एक प्रेस कॉंफेंस की थी और उन्हों ने बताया था कि जो है इस यात्रा में हम 20 दिसमबर से सहारनपूर से यात्रा शिरू की जाएगी कॉंग्रेस की उतना प्रदेश में जो कॉंग्रेस की सिती है उसमें सुधार के लिए जिलो चाहती है आमिर कि इस यात्रा से यानि की यूपी जोड़ों यात्रा से कॉंग्रेस को कितना लाब होगा अगर जो है जमीनी स्थर पे ये लोग उतर के काम करेंगे तो जो इनकी रड़ी की बनाई चाहिए बिल्कुल इससे लाब होना चाहिए चुनाओ का महौल है समय चुनाओ का समय भी है और लोग परिवर्तन भी देखना चाहते हैं कि क्या हो उत्तर प्रदेश में परिवर्त जाहते हैं लोग उसके लिए कॉंग्रेस बहुत जमीनी स्थर परत काम कर रही है तो बिलकुल उसका लाब मिलना चाहिए जैसा कि आमेर कॉंग्रेस जो है वो चुनाओ के समय में ही उत्तर प्रिदेश में काफी जादा सक्री होती है तो क्या यह सिर्फ सक्रीता दिखाने का प मिलेगा क्योंकि चुनाओ जीतने के लिए और जंता में विश्वास बनाने के लिए लगातार काम करना बहुत ज़रूरी है जद जानकारी के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद राजधानी लखनाओ के बलरामपुर अस्पताल में डॉक्टरों को लेकर निर्देश दिये हैं कि डॉक्टर जीन टी-शट पहन कर अस्पताल नहीं आएंगे सरकारी अस्पतालों के डॉक्टर को फॉर्मल ड्रेस पहनने के निर्देश दिये गये हैं महा निर्देश आले के आदेश के बाद अस्पताल प्रसासन ने आदेश जारी किये हैं बता दे कि अस्पताल में चतुर्थ स्रेडी के कर्मचारी के लिए पहले से ही ड्रेस कोट लागू है आपको बता दे कि जो डॉक्टर के लिए ड्रेस कोट लागू किया गया है और इसके बाद अब डॉक्टर अस्पतालों में जीन्स टीशट पहन कर नहीं आ सकेंगे और इस टीशेट के नहीं कर सकेंगे बतंते कि अब रंग बिरंगी ढूप् humour अध्यक्लेंट सो 빼 ग्या यहिए नहीं कर सकेंगे इसके साथ उन के लिए ड्रेस कोड निर्धारित किया गया है आपको बता दें कि जिला स्पताल में डॉक्टर रंग बिरंगी ड्रेय्स के अलावा जीन्स और टीशर्ट में OPD नहीं कर सकेंगे CMS ने इसको लेकर आदेश चारी किया गया है कहा गया है कि यदि डॉक्टर जीन्स में आते हैं तो उनके खिलाफ विभागी कारवाई होगी बलरामपूर का ये मामला है बता दें कि बलरामपूर से ये खबर सामने आ रही है आदेश अभी को भेजा गया है डॉक्टरों के साथ ही फार्मासिस्टों को भी यही आदेश दिये गया है जादा जानकारी के लिए हमारे साथ कलीम जुड़ चुके है कलीम बलरामपूर अस्पताल में डॉक्टर्स के लिए ड्रेस कोड निर्धारित किया गया है क्या कि जाए जो एक आदेश पारित हुआ है उसमें साथ और से डक्तरों के लिए यह जिसमें साथ और से कहा गया है कि जो टी-शट में हॉस्पियल पहुशते थे सरकारी फिर बल्लामपूर अस्पताल की बात कि या फिर जो और सरकारी इस्पताल है वहां पर जो ड्रेस कोड़ है उनके द्वारा यह निर्देश पूरी तरीके से पारिश करते हुए सभी को बेज दिया गया है अब देखना यह होगा आज सब्सक्राइब कि कर्मचारियों के लिए पहले से ड्रस कोड लागू किये गये थे कर्मचारी एंब उनकी विसे पर किसी तरह का को बेस्ट नहीं आया कुटिक शूरी ठैखनाती हूब निर्देश है वह थेक्टर करते है। सबसे बड़ा प्रतीक है लेकिन इसके बाद बलरामपुर अस्पिताल के लिए है या फिर अन्य अस्पितालों में भी अब जल्द कुछ बदलाओ देखने को मिलें गी ड्रेस कोड को लेकर अभी निरस जारी के गया है यह वह लगा-तर जिस्ट में लगा-तर आते हुए निर्देश दियेकर है कि वो भी आप एक फार्मर कोई ड्रेस उव्ह रएएंगे रहा ह heddi सब्सक्राइब नियुक्त के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद कि अकिल भारती ब्रांभर महासभा लखनौव में ब्रांभर महाकुंब इंद्रा गांधी प्रतिस्थान में 14 दिसंबर 2023 को आयोजित कर रहा है और इस महाकुं में दिल्ली एंसियार के साथ पश्चमी उत्तर प्रदेश के में कारिकरता डासना देवी मंदिर में एक खटा होंगे इसके बाद सभी लोग भगवान परिशुराम का अशिर्वाद लेकर उनके सस्र और प्रतीक चिन 151 परसों के साथ लखनाओं के लिए रवाना होंगे वहीं आपको बता दे कि अखिल भारती ब्रामभर महा सभा के प्रभारी श्रवण कुमार श्र्मा ने बताया कि विधान परिशद सदसिचंद शर्मा यात्रा को हरी जंडे दिखा कर रगवाना करेंगे और श्रवण कुमार श्रमा के मुताबिक इस कारिक्रम में मुख्यातिती और मुख्य वक्ता जगत गुरू राम भद्रचार्या है और यही साथ ही श्रवण कुमार श्रमा ने अधिक से अधिक लोगों को लखनाव पहुचने की अपील की है अभी आप सब देख रहे होंगे के हमारा एक कारिक्रम हमारे संग्ठन के तत्वावधान में मान्य राष्ट्य अधिक्त राजिनात त्रपाठी जी के द्वारा गौमती नगर इंद्राप्रतिस्थान लखनव में किया जा रहा है जिसकी तैयारियां हम लोगों ने यहां पश्चिम में पूरे जोरो सोरो से की हैं और इसमें हमारे मुख अतिती, मुख वक्ता, परंपूज, जगत गुरू, पदम विभूसित, स्री राम बद्राचारियाजी महराज आ रहे हैं और सभीों हमारे समाज के और जो सनातनी लोग हैं वो सब उनके असीस वचन सुनने के लिए जाएंगे ऐसी मेरी कामभना है उज हमने यहां से क्यूंके चौदाय ताडिक का चौदै दिसंबर का ये लखनो में कारिकरम है तो उसी के क्रम में हमने 13 दिसंबर को कल को हमने एक कारिक्रम डासना से रखा है कि यहां भगवान परशुराम जी की प्रतिमा है उस पर माल्यार पणकर उनको नमन करके हम उनका आशिरवाद लेकर भगवान परशुराम के सस्त्र भगवान परशुराम का फरसा जो एक प्रतिक चिन्द के तौर पर हम लेकर यहां से सभी जो भी हमारे ब्राहमन बंदु यहां आ रहे हैं कत्रित हो रहे हैं वो 151 फर से हमने तैयार कराए हैं उन्हें लेकर यहां से लखनों के लिए रवाना होंगे आपको बता दें कि अखिल भारती ब्राहमन महा सभा के रास्ट अध्यक्ष मादो मिश्र शनिवार को महानगर पहुचे और उन्होंने बताया कि महाकुम की तैयारियां जो है वो जोरो शोरो पर चल रही है और इसी के साथ ही साथ पधादिकारियों और सदस्यों ने रास्ट अध्यक्ष का स्वागत किया पताया जा रहा है कि इस वर्सों से माधव ब्राहमर समाज की आवाज बन कर खड़े हैं आपको बता दें कि जादा जानकारी के लिए हमारे साथ प्रवीन जुड़ चुके है तो प्रवीन क्या कुछ जानकारी है कि ब्राहमर समाज के कौन कौन से कारिक करता इसमें शामिल ह यहां पर लगभग 151 फर्सों के ताथ यहां से पर्चुराम भगवान की जोती यहां पर अर्षित की जाएगी उसके बाद सीधे लगनों के लिए लोग निकलेंगे गोंप्टी नगर जहां पर भावे कारेगरम होना है वहां बराम्मर्स समाज के सभी लोगों को एकतर करने क कि बात कहीं गई है इसमें ताफ तौर पर इंदिक आ गया है कि जो ब्राम्मर्स समाज के जो यहां के पदाजिकारी है वो लोग भी पहुंचेंगे आज लगबर तेरा तारी को यहां से जोती जलाई जाएगी जो की पर्चुराम भगवान की आर्थी होगी उसके बाद जितने भी ब्राम्मर्स समाज के लोग एगत्र होंगे लोग तीदे लखनों के लिए कुछ करेंगे जो कि चौला तारी को भग कारिकरम होना है इसको लेकर काफी प्यारिया कर दी गहीं है जी यह जो 151 फरसों का जो कूछ करेंगे इसके पीछे क्या कुछ रंडिती होर आय और एक यह जिताया जाएगा कि आने वाले जो लोग सुबह चुनाओ है उसको लेकर दिखाता इसमें प्रभाव डाले का प्रयास किया जाएगा कि ब्राम्मर्स समाज है वो लोग काफी पिठे हुए हैं उनको टिकट नहीं मिलती है अबने जगाहों से तो कहीं अगर यह ए काफी भारी संक्या में लोग एकत्र होंगे जहां पर सुजा अर्चना करने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद खबरों का सिलसला लगतार जारी रहेगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी और एहम खबरों के लिए आप देखते रहें प्राइम टीवी